हेलो दोस्तों, welcome to my channel. इस वीडियो में हम Triple integral का एक और क्वेश्चन करेंगे। देखिए, evaluate triple integral over region R. R क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? Region x minus two y plus z d z d y d x, where R is the region determined by x is the region में जीरो टू वन वेरी करता है, y zero to x square vary करता है और z zero to x plus y vary करता है। अब देखिए इसको कैसे करते हैं। मैं इसको आई के इक्वल लिखता हूँ, x minus two y plus z d z d y d x, इतना उतार लिए। तो पहले लिमिट लिखेंगे। लिमिट कैसे लिखेंगे? पहले यहाँ पे डी जेड है, यानी यहाँ पे पहले जेड की लिमिट आएगी। जेड कहाँ से कहाँ तक गया? Zero to x plus y. Next y के रेस्पेक्ट में तो then Y की लिमिट आएगी। वाई कहाँ से कहाँ तक है? जीरो टू एक्स स्क्वायर। और लास्ट में एक्स के रेस्पेक्ट में एक्स कहाँ से कहाँ तक? जीरो टू वन तक गया। ठीक है, बस अब इन्हें क्या कर देना, सॉल्व करना। करो पहले जीरो टू वन, ये एक्स की लिमिट है, ये वाई की लिमिट है। अब क्या करना है मुझे जेड के रेस्पेक्ट में, सबसे पहले डी जेड है यानी जेड के रेस्पेक्ट में करो। एक्स और वाई कांस्टेंट रहेंगे, एक्स और वाई कांस्टेंट है तो एक्स कांस्टेंट है तो वन का कितना हो जाएगा जेड, ऐसे ही यहाँ पर हो जाएगा टू वाई जेड, और जेड का कितना हो जाएगा z square upon two. Limit कहाँ से कहाँ तक, जेड इक्वल्स टू जीरो से लेके z equals to x plus y तक डी वाई डी एक्स। जहां जहां जेड आया जेड की लिमिट लगा देनी है। तो लगाओ लिमिट, एक्स हमारा जीरो टू वन जा रहा है, वाई जीरो से लेके एक्स स्क्वायर तक वेरी कर रहा है, जेड इक्वल्स टू लगाओ लिमिट, बस जहां जहां जेड है, x plus y minus two y x plus y plus x plus y का whole square upon two minus z equals to zero लगाओ तो यहाँ पे लगाया जीरो इंटू ये जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया और ये भी जीरो हो गया, आ गया। ठीक है, तो टोटल ये कितना आ गया डी एक्स, यहाँ पे लिखेंगे डी वाई डी एक्स। अब इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लो, x is equals to zero to one, y equals to zero to x square, इसकी मल्टीप्लाई करो अंदर, ये हो जाए x square x y two x y और ये हो जाए माइनस टू वाई स्क्वायर। इसको, इसका स्क्वायर ओपन करता हूँ मैं, आएगा एक्स स्क्वायर और अपॉन में हाथों हाथ मल्टीप्लाई भी कर ले रहा हूँ, y square upon two one upon two भी मैं भी कर ले रहा हूँ, into two x y upon two. ठीक है, ये जो टू है मैंने सबके नीचे लिख लिया। यहाँ पे कितना बचा D Y D x. अब देखो आगे कितना आएगा ये, zero to one x square plus x square by two, ये हो गया three x square by two. Y वाले देखो, y square by two minus two y square by two, ये कितना बचा three by two y square. X y वाले देखो, एक्स वाई देखो यहाँ पे X Y minus X Y minus का एक्स वाई बचा, ये ऐसे देखो यहाँ पे टू से टू कैंसिल हो गया, ये एक्स वाई एक एक्स वाई ये रहा, एक एक्स वाई ये रहा, दो एक्स वाई, दो एक्स वाई में से दो एक्स वाई गया तो कितना हो गया, जीरो हो गया, ठीक है। तो एक्स वाई वाले पूरे कैंसिल हो गया, ये बचा डी वाई डी एक्स। अब यहाँ पे देखो मैं थ्री बाई टू कॉमन ले ले रहा हूँ, अंदर क्या बचेगा zero to one y equals to zero to x square x square minus y square d y d x. तो इसको इंटीग्रेट कर दो अगेन, किसके रेस्पेक्ट में, वाई के, एक्स तो कांस्टेंट रहेगा तो एक्स स्क्वायर इंटू वाई हो जाएगा, ठीक है, वन का, और वाई स्क्वायर का हो जाएगा y cube upon three. Limit कहाँ से कहाँ तक है, वाई इक्वल्स टू जीरो से लेके y equals to x square d x. I equals to कितना आ जाएगा three by two x equals to zero to one लगानी है लास्ट में इंटीग्रेट करने के बाद लिमिट लगा वाई इक्वल्स टू पहले एक्स स्क्वायर है तो x square into x square y square का cube upon three minus y equals to zero लगाओ तो ये जीरो हो गया, और वाई इक्वल्स टू जीरो लगाऊंगा ये भी जीरो हो गया, कितना चाहिए डी एक्स। तो ये कितना आ गया three by two zero to one limit x square into x square x की पावर फोर माइनस ये हो जाएगा वाई की power six upon three, sorry ये एक्स यहाँ पे हमें हमने लिमिट लगा दी है तो ये एक्स हो जाएगा, वाई की जगह हम लिमिट लगा चुके हैं ना एक्स स्क्वायर, तो ये कितना बचा हमारा डी एक्स। अब क्या करना है, इसको इंटीग्रेट कर दो again, three by two x की पावर फोर का कितना हो जाएगा एक्स की पावर फाइव अपॉन फाइव, और एक्स की पावर सिक्स का कितना हो जाएगा एक्स की power seven upon seven. Limit कहाँ से कहाँ तक, x is equal to zero से x is equal to one तक, बस लिमिट लगा दो और सोल्व हो गया ये। थ्री बाई टू एक्स ये हो जाएगा वन की पावर फाइव अपॉन फाइव, और ये हो जाएगा वन की पावर सेवन, ये हो गया ट्वेंटी वन, जीरो लगाओ, जब मैं जीरो लगाऊंगा तो कितना बचेगा इसको हम्म, देखो यहाँ पे अगर मैं जीरो लगाना तो आता हूँ, ये भी जीरो ये भी जीरो, जीरो लिखने की जरूरत नहीं है। तो ये कितना बचा three by two one upon five one by twenty one. इसका एलसीएम ले लो, थ्री बाई टू एलसीएम कितना आएगा एक सौ पाँच, ये आएगा twenty one minus five, three से ये कितने थर्टी फाइव टाइम्स कैंसिल, ये बचा one by two sixteen upon thirty five, two से ये एट टाइम्स कैंसिल। तो आई की जो वैल्यू आ चुकी है वो कितने आई है एट अपॉन थर्टी फाइव, ठीक है। तो इंटीग्रेशन की जो वैल्यू आज आई है हमारी कितनी आएगी एट अपॉन थर्टी फाइव। तो यही क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, देख लो कोई स्टेप छूट गया तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Okay, thank you.